हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। झारखंड में ना ऐसी थंबनेल वाली वीडियो बनाने में बड़ा कष्ट होता है, लेकिन रियलिटी से अगर आप मुंह छुपाओगे और दूर भागने की कोशिश करोगे तो कितना ही दूर भाग पाओगे आप। ये झारखंड की सबसे बड़ी सच्चाई है। एक और मामले में जो झारखंड शिक्षक नियुक्ति भर्ती प्रक्रिया है उसे हाई कोर्ट में घसीटा गया है। पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगा और आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी। और एक और बात, हाई कोर्ट में दूसरा केस तो पहुंच ही चुका है और जेटेट 2023 का फैसला कब आएगा, सारी बातें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सारी चीज़ों को बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर आपके सामने रखी जाएगी। बस वीडियो शुरू करने से पहले ना आप लोगों का सहयोग चाहिए मुझे। जितने लोग देखिए यहाँ पे ना मैं अपने चैनल पे एक बात की पूरी आपको गारंटी देता हूँ, एक्चुअली आपका भी चैनल है, अपना चैनल बोलने का कोई मतलब नहीं बनता है। आप नीचे कमेंट करके बताओगे आप जेटेट 23 करवाना चाहते हो तो जेटेट 2023 लिखिएगा। जो भी जेटेट 2016 वाले कैंडिडेट हैं वो जेटेट 2016 लिखें। मैं किसी के भी कमेंट डिलीट नहीं करूंगा। मैं जेन्युइनली जानना चाहता हूं कि 2023 वाले की संख्या ज़्यादा है या नए वाले जो जेटेट 2016 की प्रक्रिया है वो। अब तीसरा एक और केस आता है ना कि जो कुछ जेटेट वाले बहुत तेज विद्वान व्यक्ति हैं, इनका कहना है कि जॉब दो डायरेक्ट, तो जेटेट 2016 जॉब दो, नीचे कमेंट करके बताना। इनका कहना है कि हम लोगों ने जेटेट पास किया तो मुझे नौकरी मिलनी चाहिए, तो नीचे कमेंट करके आप अपनी राय रखिए, आपकी जो भी राय है पसंदीदा राय नीचे कमेंट करके रखिए। दूसरी बात, प्लीज़ सभ्य भाषा में बात कीजिए कमेंट सेक्शन में, अदरवाइज अगर कुछ भी उसमें गलत दिखा मुझे तो मैं कमेंट को डिलीट करता हूँ। हाँ, I repeat, comment को डिलीट करता हूँ क्योंकि बहुत सारी बहनें माताएं भी हमारी वीडियो को देखती है, तो इतनी मर्यादा तो आपको बनाकर रखनी ही चाहिए कि आपके कमेंट को अपने परिवारजनों के साथ आप भी पढ़ पाओ, वैसा ही कमेंट आप करना। देखिए अब झारखंड शिक्षक शिक्षक भर्ती जो है खतरे में क्यों है, इसके बारे में बात करेंगे। सहायक आचार्य नियुक्ति पर ग्रहण क्यों लग रहा है, हाईकोर्ट में जो दूसरा केस गया है वो क्या है, और जेटेट 2016 सॉरी ये जो 23 है इसका जो रिजर्व रख लिया गया है हाईकोर्ट के द्वारा फैसला, इस पर कब जो है रिजल्ट आएगा वो भी बात करेंगे। उससे पहले आप लोगों को बता दूं, जेटेट 16 और 12 के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं जो जेटेट के एग्जाम कंडक्ट कराए जा चुके हैं, अगर आपने अभी तक उन पेपर को नहीं देखा है, नहीं उल्टा पलटा है और आपको पैटर्न की जानकारी नहीं है तो प्लीज़ यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर दीजिए। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh. Seventy rupees में ये दोनों previous year question paper with answer की आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। ये तो हुई मेरे दाल रोटी का जुगाड़, मैंने जो आपको बता दिया। आपको अगर ज़रूरत है तो ले लीजिए, नहीं ज़रूरत है तो आगे बढ़िए और न्यूज़ वाली चीज़ों को देखिए। सबसे पहली बात, यहाँ से देखो एग्ज़ाम कौन कंडक्ट कराने वाली है, मैं वेट इसको अच्छे, ये देखो अब आपको दिख रहा होगा, सरकार ने जेएसएससी को कोर्ट ने, देखो सरकार और जेएसएससी दोनों, एक्चुअली सरकार एग्ज़ाम कंडक्ट करा रही है और जेएसएससी के द्वारा जो है ये एग्ज़ाम को संचालित किया जाएगा, तो दोनों को हाईकोर्ट ने नोटिस जारी किया है। क्यों? यहाँ से देखिए आपको पता है, देखो झारखंड में ना बहुत लूप हॉल है, बाहर वाले लोग कहते हैं कि अरे तुम्हारे यहाँ तो छब्बीस हज़ार एक पदों पे भर्ती आ चुकी है, है ना, छब्बीस हज़ार एक पद पे भर्ती आ चुकी है आपके यहाँ, तो बड़ी अच्छी बात है ना। तो देखिए, देखो मैं क्या कर रहा हूँ, क्या लिख रहा हूँ, वेट। अब देखो ये छब्बीस हज़ार एक पद पे जो भर्ती आई है, यहाँ से सारे लोगों को पता है, लेकिन इसमें कैच क्या है, ये जो पारा टीचर है ना, पारा टीचर को ये तेरह हज़ार के पद के करीब जो है, लगभग लगभग तेरह हज़ार उसे हम लोग कंसीडर कर लेते हैं, आधे पद जो है पारा टीचर को दे दिया गया है। अब आप ही बताओ, जब आधा वैकेंसी की जो टीचर की वैकेंसी है, आप पहले से जो शिक्षक हैं, जो अंशकालिक यानी कि कॉन्ट्रैक्चुअल टीचर हैं, उनको आप आधे पद दे रहे हो, तो क्यों दुनिया को दिखा रहे हो, ढिंढोरा पीट रहे हो कि मैंने छब्बीस हज़ार पद पे भर्ती कर रहा हूँ? आप बोलो ना बारह हज़ार पद पे ये प्रमोशन के लिए आप एक एग्जाम ले रहे हो आप, सीधी सीधी बात है। ये तो यहाँ पे पहले एक कैच है, लेकिन इसी कैच में सरकार गिरी है। जो दूसरा केस हुआ है उसके बारे में बता रहा हूँ। यहाँ से देखो, सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली में पारा शिक्षकों को 50% आरक्षण दिए जाने के मामले को लेकर झारखंड हाईकोर्ट ने, झारखंड हाईकोर्ट में जो है सुनवार को सुनवाई हुई। ठीक है, अच्छी बात है, सुनवाई हुई। देखिए इसमें क्या कहा गया है, यहाँ से आप देखोगे तो समझ में आएगा कि सहायक आचार्य नियुक्ति नियमावली 2022 में संविदा पर शिक्षा विभाग में, यहाँ से समझना बात को, जो भी कार्यरत कर्मी है यानी कि स्टाफ है, 50% की आरक्षण की सुविधा इनको दी गई है। बाद में संविदा कर्मियों का आरक्षण समाप्त कर दिया गया, यहीं पे कैच फंस गया और नियमावली में संशोधन कर दिया गया। सरकार ने 2023 नियमावली बनाई जिसके तहत केवल और केवल शिक्षकों पर यह लागू होगा और जो स्टाफ है उन पर यह लागू नहीं होगा। अब जिन पर यह लागू नहीं होगा वो पहुंच गए हाई कोर्ट। वो कहाँ पहुंच गए? हाई कोर्ट। और उन्होंने कहा कि भैया हमारे साथ हो रही है नाइंसाफी। बिल्कुल बात है, ये सच बात है। देखो यही तो झारखंड सरकार कर रही है कि भर्ती को धरातल पर उतरने ही नहीं देना है, कुछ ना कुछ ऐसा निकालो कि लोग आपस में ही लड़ मरें, कट मरें और आगे बढ़ ही ना बात हो। यहीं से देख लो, यहाँ पे दोनों बातें हुई है। इन्होंने देखो आपस में ही विभाग के लोगों को लड़ा दिया जिनको ये संविदा पर रखे हुए थे यहाँ पे। अब देखो एक और मामले में क्या हो गया था, आपको पता ही है कि जेटेट 16 वाले को इन्होंने ले लिया और नया जेटेट ये करा ही नहीं रहे। तो दोनों मामले में देखो आपस में लोग लड़ रहे हैं, दो अलग-अलग मामले हैं, सिक्के के दो अलग-अलग पहलू हैं, लेकिन सरकार की मंशा आपको यहाँ पे क्लियर दिखेगी। एक आखिरी बार जो है एक परीक्षा ले ले जाती जेटेट की तो क्या ही बिगड़ जाता सरकार का, लेकिन ना भैया ना, इन्हें तो करनी है अपनी मनमानी और ये आपको फंसाएंगे गहरे दलदल में। ऐसी चीज़ें हो रही है। अब देखो यहाँ पे छब्बीस हज़ार एक सहायक आचार्यों की नियुक्ति होनी है, लेकिन मामला फंस चुका है, मैंने आपको बताया है। 15 सितंबर तक आखिरी डेट है, जो कि डेफिनेटली मैं आपको लिख देता हूँ, ऑन द कार्ड है ये, ये इंग्लिश का एक इडियम है, ऑन द कार्ड, मतलब ये होना ही होना है, ऑन द कार्ड है ये कि 15 सितंबर को जो है आवेदन की आखिरी तिथि नहीं होने वाली है। इसे एक दो महीने तक एक्सटेंड किया जाएगा, क्योंकि हाईकोर्ट जो है कभी भी, आई रिपीट, कभी भी जो है जेटेट 2023 को जो है कराने को लेकर जो है एक फैसला सुना सकती है। ये कभी भी निर्णय आपके सामने आ सकता है, आज आए, कल आए, परसों आए, कभी भी ये जो है बातें आ जाएगी। ये क्रिस्टल क्लियर है। सरकार, ये जो हाईकोर्ट है, इसने अपना फैसला जो है रिजर्व रखा है, सुरक्षित रखा है, इस पे फैसला ये आराम से जो है सलाह मशवरा के बाद लेंगे। आई होप कि मैंने बार बार कहता हूँ कि आप जिस भी धर्म में बिलीव करते हो, अपने जो भगवान हैं, अल्लाह हैं, गॉड हैं, उनसे प्रार्थना कीजिए कि जेटेट की परीक्षा एक बार जो है हो जाए और हाईकोर्ट ये जो है फैसला मान ले, तब आप जो है अपने आसपास के ज़िलों में अपने माँ बाप के साथ रहकर जॉब कर पाओगे। और आपने और आपके माँ बाप ने, आपके रिश्तेदार ने, आपके दोस्त ने जो तकलीफ़ें उठाई है आपको बीएड कराने में, डीएलएड कराने में, वो सपना साकार हो चुके हो सके आपके शिक्षक बनने का। आपकी जो भी राय हो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, आप क्या सोचते हो। अगर आप मेरे विरोध में हो तो भी कमेंट कीजिए, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन संसदीय भाषा का इस्तेमाल करें, ऐसा कमेंट करें जो आप अपने माँ बाप के साथ, अपने भाई बहन के साथ बैठकर पढ़ सको, वैसा ही कमेंट करना। चलिए वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो एक बार नीचे कमेंट सेक्शन में जय हिंद जरूर लिखिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ। Thank you so much.